अब बारी आ गई है 6.2 के 7th question की और दियान रहा है यह बहुत important question है बहुत ही ज्यादा important question अकसार बार exams वगेरा में पूछा भी जाता है तो चलिए देखिए read कर लेते हैं आप अपनी बुक में read कर लीजें मेरे साथ में कि using theorem 6.1 याने कौन सी theorem use करनी है 6.1 proves and align अच्छा मैं थोड़ी दिरे पहले आप से discuss कर रहा है देखिए question में भी यही आया using theorem 6.1 मैंने आपसे कहा था ना कि 6.1 theorem का reference हम दे सकते हैं तो देखो उसका यह prove है यह आप चाहें तो sales लिखें 6.1 लिखें bpt लिखें there will be no problem using theorem 6.1 prove that a line drawn through the midpoint of one side वो बोल रहा है कि using theorem 6.1 theorem 6.1 theorem को हमें use करते हों बताना है कि अगर एक line के midpoint से किसी एक line के midpoint से अगर दूसरी line पर कोई line एक अलग line draw की जाए जो parallel हो इस line के तो वो तीसरी line को यह इसको bisect करती है यानि आपको given क्या है पहले तो यह समझ लो आपको बड़ा मज़दार question है यह AD equal to DB given है AD equal to DB given है और DE is parallel to BC यह भी given है और to proof proof क्या करना है देखो proof करना है आपको AE is equal to EC ठीक है बड़ा easy और जो उसने हमको clue दिया उसी से हम solve करेंगे अब उसने क्या बोला by using by 6.1 theorem 6.1 theorem मतला हमसे क्या बोलती है 6.1 theorem हमसे बोल रही है कि अगर यह side इस side के parallel हो तो यह sides जो है proportionally equal होंगी यह हमसे 6.1 theorem बोल रही है तो ठीक है बाइस 6.1 theorem हम क्या लिख सकते हैं DE is DE parallel to BC है since DE parallel to BC therefore हम क्या लिख सकते है AD upon DB is equal to AE upon EC ठीक है लिख सकते हैं क्या से लिखा अपनने using 6.1 theorem ठीक है अब मुझे बताओ क्या मैं इसको ऐसा नहीं लिख सकता यह मुझे AD की जगा में DB रख सकता हूं देखो उसने हमें given दिया AD is equal to DB ठीक है मैं put कर देता हूं AD upon AD लिख सकते हैं DB की जगा में AD की क्यों दोनों equal हैं AE upon EC बहुत छोटा question है पर बहुत important question एक्जाम में पूछा जाता है cancels for one time तो देखो one is equal to AE upon EC cross multiplication कर देंगे तो क्या हो जाएगा EC upon equal to AE यही proof करना था देखो हो गया हो गया यह दोनों भी क्या होंगी equal हो यह अपन EC भी होंगी equal यह हमने proof कर दिया करें